Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल THE SPEED STUDY में एक बार फिर से स्वागत है। और हम लोग जैसा कि आप देख रहे होंगे थंबनेल में भी लिखा था और यहाँ भी आप देख रहे होंगे कि जो है जो हमारा B.ED SECOND SEMESTER का है उसमें विज्ञान का जो क्वेश्चन था वो मैं डिस्कस कर रहा हूँ। बच्चों की मांग थी इसलिए मैंने ये सीरीज चलाई थी। और जैसा कि आप देख रहे होंगे कि अगर जो है आप लोग वीडियो देखेंगे नहीं, रिस्पॉन्स नहीं करेंगे तो फिर हमारा वीडियो बनाने का क्या मतलब है। मैं जो है स्पेशली जो है ये सीरीज़ आप ही लोगों को के कहने पर ही शुरू किया हूँ, नहीं तो मैं और वीडियो बना रहा था। लेकिन जो है अब कुछ लोगों ने कहा, स्पेशली जो है अनुराग जो कि हमारे एक बहुत अच्छे मित्र भी हैं और इस परिवार के बहुत अच्छे सदस्य भी हैं, तो अगर आप लोग नहीं देखते हैं तो फिर हमारा इस वीडियो को बनाने का क्या मतलब रहेगा। जैसा कि आप लोग वीडियो वन में अगर नहीं देखे हो तो देख लीजिएगा, उसमें मैंने इस विस्तार में बता दिया है कि हमको पढ़ना क्या-क्या है। तो यूनिट थ्री में हम लोग जो है, अ, कल तक जो है अपना डिस्कस किए थे कि द्रव्य क्या होता है, पदार्थ क्या होता है और द्रव्य का अर्थ और लक्षण क्या है उसके, द्रव्य की कौन-कौन सी अवस्थाएँ हैं, इसी पे हम चर्चा कर रहे थे कि द्रव्य की कौन-कौन सी अवस्था है। तो इसमें तो द्रव्य की जो अवस्थाएँ हैं वो तीन अवस्थाएँ हैं, हम बता चुके थे, एक ठोस, एक द्रव और एक गैस। तो आज जो है हम कल ठोस पर चर्चा किए थे, आज उसी के आगे हम गैस पर चर्चा करेंगे कि आखिर गैस क्या चीज़ें हैं। तो चलिए हम आज स्टार्ट करते हैं। अ, ठोस पढ़ चुके थे, ठोस के बाद अगला टॉपिक जो हमारा आता है वो आता है द्रव आता है। तो द्रव में हम देखेंगे कि द्रव जो है क्या है। तो देखिए द्रव के अणुओं में ठोस की अपेक्षा गतिज ऊर्जा अधिक होती है, जिसके परिणाम स्वरूप अणुओं के बीच की दूरी अधिक होती है। मतलब क्या हुआ, एक मिनट इसको थोड़ा स्लो, अ, छोटा कर देता हूं मैं, ठीक। तो, अ, हमने क्या कहा कि द्रव्य के अणुओं में ठोस की अपेक्षा, द्रव्य के अणुओं में ठोस की अपेक्षा, ठीक, द्रव्य के अणुओं में ठोस की अपेक्षा गतिज ऊर्जा अधिक होती है। मतलब क्या हुआ कि चूंकि हम देखते हैं कि द्रव्य में जो अणु होते हैं वो देखिए दूर दूर हैं, इसमें देख रहे होंगे कि अणु दूर दूर हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि अंतरा अणु का स्थान जो है इसमें ठोस से ज़्यादा होता है, और यही कारण है कि द्रव्य के अणुओं में ठोस की अपेक्षा गतिज ऊर्जा अधिक होती है, जिसके परिणाम स्वरूप अणुओं के बीच की दूरी अधिक होती है। तो हम यहाँ पे चित्र में देख सकते हैं कि इसमें अणु जो थे वो दूर दूर हमारे हैं। जैसा कि जल देखते हैं, जल को अगर गिलास में डालते हैं तो गिलास का रूप ले लेता है, जल को अगर हम थाली में डालें तो थाली का रूप ले लेता है। तो आगे हम चर्चा करें कि इसके अणुओं के बीच की दूरी अधिक होने के कारण अणुओं का पारस्परिक आकर्षण बल भी ठोस अवस्था की तुलना में बहुत कम हो जाता है। मतलब चूंकि इसके अणु दूर दूर हैं, जब दूर दूर हैं तो इसका आकर्षण बल जो होगा वो कम होगा। भाई ठोस में हम देखते थे कि वो पास पास थे, अर्थात ये अणु देख रहे हैं कि ये दो सब एक दूसरे को चिपकाए हुए हैं, लेकिन यहाँ पे एक दूसरे को दूर किए हैं, मतलब कि इनके पारस्परिक जो आकर्षण बल हैं वो ठोस की तुलना में बहुत कम होते हैं। यही कारण है कि द्रव, द्रव के अणु घूमते रहते हैं, अर्थात स्वतंत्र रहते हैं। द्रव के अणु एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा सकते हैं, ये स्वतंत्र होते हैं। उसके बाद हम क्या देखेंगे कि अतः द्रव की अपनी कोई निश्चित आकृति नहीं होती है। जैसा कि हमने बताया कि द्रव की कोई निश्चित आकृति नहीं होती है, इसे जिस बर्तन में डालते हैं उसी का आकार ले लेता है, इसका भी आयतन निश्चित होता है। फिर आगे चलते हैं, गैस क्या चीज़ है हम देखेंगे। गैस, गैस के अणुओं में ठोस और द्रव की अपेक्षा बहुत अधिक गतिज ऊर्जा होती है, जिसके फलस्वरूप इनके अणुओं के बीच की दूरी भी बहुत अधिक होती है। हम देख रहे हैं कि जो गैस के अणु हैं वो दूर दूर रहते हैं। मतलब गैस अगर एक कमरा, अगर मान लीजिए कि, अगर मान लीजिए कि ये एक कमरा है और इसमें गैस के अणु हैं, तो एक अणु यहाँ, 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 तो जो इसके बीच की दूरी है, दूरी देखिए इसके बीच की दूरी जो है वो बहुत अधिक है। तो वही चीज़ है कि अंतरा अणु का स्थान जो है इसमें सबसे अधिक होता है। तो चलिए हम देखते हैं क्या है गैस। गैस के अणुओं में ठोस और द्रव की अपेक्षा बहुत अधिक गतिज ऊर्जा होती है। मतलब चूंकि ये अणु, अगर गैस के अणु होंगे तो वो अपने आप जो है अनियमित गति करते हैं, जिसके फलस्वरूप इनके अणुओं के बीच की दूरी बहुत अधिक हो जाती है। हम देख रहे हैं कि अंतरा अणु का स्थान भी सबसे अधिक होता है। ये देख रहे हैं वायु से भरा गुब्बारा, अगर जो है वायु से भरा गुब्बारा ले लें उसको छोड़ दें तो देखिए वो धीरे धीरे जिस तरह हवा चलती रहती है वो उड़ता रहता है, यानी कि अतः गैस के अणुओं के मध्य आकर्षण बल का मान शून्य होता है। भाई इसमें एक जो अणु हैं दोनों, ये दोनों एक दूसरे को बिल्कुल भी आकर्षित नहीं करते, ठीक। तो परिणाम स्वरूप गैस के अणु स्वतंत्र रूप से विभिन्न दिशाओं में अनियमित गति करते हैं। जैसा कि हमने अभी बताया कि गैस के जो अणु होते हैं वो अनियमित रूप से गति करते रहते हैं स्वतंत्र रूप से। यह जिस बर्तन में रखी जाती है उसी का आकार और आयतन ग्रहण कर लेती है। कल मैं बोर्ड पर समझा रहा था, अगर आपको बोर्ड पर पढ़ना हो तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं बोर्ड पे ही पढ़ाऊंगा। बोर्ड पे चूंकि एक्सप्लेन अच्छे से किया जा सकता है और इसमें जो है ये है कि जो मैंने लिखा है वही पढ़ देता हूँ, ठीक। तो अगर आप एक्सप्लेन चाहते हो तो आप जो है कमेंट कीजिएगा, हम इसको एक्सप्लेन करके अच्छे से समझा देंगे। तो चलिए हम आगे चर्चा करते हैं कि जो है अणुगति सिद्धांत के आधार पर द्रव की तीन अवस्थाओं के गुणों की व्याख्या ठीक, जो द्रव की तीनों अवस्थाएं हैं उनके गुणों की व्याख्या अगर अणुगति सिद्धांत के आधार पर की जाए तो क्या होगा? अंतरा अणुक स्थान, जैसा कि मैंने बताया है तीनों ठोस द्रव गैस तीनों में बताया था मैंने कि अंतरा अणुक स्थान का बढ़ता हुआ क्रम, तो सबसे कम मतलब अणुओं के बीच की जो दूरी होती है वही अंतरा अणुक स्थान है। तो सबसे कम किस में रहेगा भाई? इस तरह किसका फिगर था? ठोस का था, तो सबसे कम ठोस में रहेगा। फिर द्रव का देखा हमने ऐसे था, तो उसके बाद फिर क्या रहेगा? द्रव रहेगा। फिर गैस, और गैस में हमने देखा था गैस के अणु सबसे दूर दूर होते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो अंतरा अणु का स्थान है, अंतरा अणु का स्थान जो है पहले ठोस में सबसे ज़्यादा, फिर द्रव में, फिर गैस में। उसी तरह अगर हम बात करें अंतरा अणु का आकर्षण बल का बढ़ता हुआ क्रम, तो हम देख रहे थे कि आकर्षण जो है सबसे कम किस में था? गैस में था। फिर उसके बाद किस में था? द्रव में था। फिर किस में था? फिर ठोस में था। यानी कि सबसे कम गैस में, उससे ज़्यादा द्रव में, उससे ज़्यादा ठोस में। फिर आगे देखिए गतिज ऊर्जा की अगर बात करें तो भाई गतिज ऊर्जा मतलब कि चूंकि हम देखते थे कि ठोस जो थे ऐसे थे, तो इनके ये जब एक दूसरे को चिपकाए हुए हैं तो इसके अंदर तो गतिज ऊर्जा रहेगी नहीं। द्रव के अणु जो थे वो ऐसे थे, अर्थात द्रव के अणु जो है इनकी गतिज ऊर्जा ठोस से कुछ ज़्यादा थी, और गैस के हम देख रहे हैं ऐसे थे, तो अर्थात गैस की सबसे ज़्यादा, तो ठोस फिर द्रव फिर गैस। आगे चलते हैं तो देखिए इसका जो क्वेश्चन अभी तक जो मैंने पढ़ा था, इसका जो क्वेश्चन बनता है वो क्वेश्चन कैसे बनता है, देखिए हम जैसा कि पहले बताए थे, ये था हमारा कि इसमें जो है तीन टाइप का क्वेश्चन बनता है। पहला द्रव्य का अर्थ और लक्षण बताइए, फिर द्रव्य की भौतिक अवस्थाओं का उल्लेख कीजिए, उसके बाद अणुगति सिद्धांत के आधार पर ठोस, द्रव और गैस के लक्षणों की व्याख्या कीजिए। तो ये तीन क्वेश्चन हमने अभी तक डिस्कस कर लिया। लास्ट का जो था वो यही था कि इसमें ठोस, द्रव और गैस की व्याख्या करना था, मतलब पूरा विस्तार में बताना था ठोस क्या है, द्रव क्या है और गैस क्या है। तो चलिए फिर आगे चलते हैं, उसी के आगे जो पढ़ा बता रहे थे हम, तो उसमें जब चलेंगे तो द्रव्य की अवस्थाओं में तुलना। अगला क्वेश्चन बनता है कि द्रव्य की अवस्थाओं में तुलना कीजिए कि ठोस में, द्रव में और गैस में तुलना करके बताइए कि क्या अंतर पड़ता है। तो देखिए सबसे पहली चीज़ मैंने जो पढ़ाया अगर नहीं देखा आपने तो उसको पहले देखिएगा, तब ये आपको और अच्छे से समझ में आएगा। हमने आकार, आयतन, बहने का गुण, पहले ये तीन चर्चा करेंगे, उसके बाद फिर हम आगे चर्चा करेंगे। तो चलिए देखते हैं। आकार की अगर बात करें तो ठोस का जो आकार होता है वो निश्चित होता है। जैसा कि मैंने बताया कि ठोस को चाहे जिसमें रखेंगे वो उसी आकार में रहेगा जैसे पहले है। लेकिन द्रव का आकार अनिश्चित होता है, अर्थात यह बर्तन का आकार ग्रहण कर लेता है, जिस बर्तन में डालेंगे उसी बर्तन का आकार ग्रहण कर लेगा। उसी प्रकार गैस का भी जो है निश्चित आकार नहीं होता है, अनिश्चित होता है। आयतन की बात करें तो ठोस का आयतन निश्चित होता है, द्रव का आयतन भी निश्चित होता है, लेकिन गैस का आयतन अनिश्चित होता है या जिस पात्र में होता है उसी पात्र का आकार ग्रहण कर लेता है। ठीक, तो इसका मतलब आकार भी उसी पात्र का ग्रहण करता है और आयतन भी उसी पात्र का ग्रहण कर लेता है। और वही बहने के गुण की अगर हम बात करें तो बहने के गुण में जो है ठोस बहते नहीं है, ठोस को जहाँ रख देंगे उसी प्रकार वो स्थिर हो जाता है। लेकिन द्रव की बात करें तो द्रव ऊपर से नीचे की ओर बहते हैं, और जबकि गैस की बात करें तो गैस के अणु जो है चारों दिशाओं में अनियमित गति करते रहते हैं, इसीलिए गैस जो है चारों दिशाओं में बहती रहती है। आगे चलते हैं, अगला जो हम देखेंगे वो क्या है, हमारा घनत्व है, ऊष्मा का प्रभाव है, अंतराणु का स्थान है। उसके बाद हम उदाहरण देखेंगे। तो घनत्व में क्या है कि ठोस का जो घनत्व होता है, चूंकि देखते हैं प्रायः द्रव और गैस से अधिक होता है, ठोस का जो घनत्व चूंकि उसके अणु पास पास होते हैं, ठीक, यही कारण है कि जो उनके आ, मतलब कि द्रव और गैस की अपेक्षा घनत्व क्या होता है, अधिक होता है। जबकि अगर द्रव की बात करें तो ठोस से कम परंतु गैस से ज़्यादा होता है, क्योंकि जो गैस हमारे द्रव हैं, द्रव भी तो ऐसे ही रहते हैं, अर्थात उनके अणुओं के मध्य की जो दूरी होती है अधिक नहीं होती है, थोड़ी बहुत दूरी रहती है लेकिन ज़्यादा अधिक नहीं रहती। लेकिन अगर हम गैस की बात करें तो गैस में ठोस और द्रव सबसे कम जो है घनत्व जो होता है वो किसका होता है, गैस का होता है। आगे चलते हैं, ऊष्मा का प्रभाव। ऊष्मा का प्रभाव अगर बात करें तो चूंकि कल मैंने बताया था कि अगर हम ठोस पर ऊष्मा का प्रभाव करें, मतलब ठोस को अगर हम गर्म करें तो वो जो है फैलते नहीं हैं, ना तो अधिक फैलेंगे और ना ही अधिक दबेंगे। लेकिन वहीं अगर हम द्रव की बात करें तो ऊष्मा अगर बढ़ा दें इसकी, देखिए ऊष्मा के प्रभाव से ठोस की तुलना में अधिक, गैसों की तुलना में कम फैलते हैं, मतलब ठोस से ज़्यादा फैलेंगे लेकिन गैस से कम फैलेंगे। कौन? ये हमारे द्रव। लेकिन अगर गैस की बात कर दें तो गैस का फैलाव ऊष्मा बढ़ाने पर सबसे अधिक होता है। फिर अंतराणुक स्थान की बात करें तो जैसा कि हमने बताया कि अणुओं के बीच की जो दूरी होती है उसे ही अंतराणुक स्थान कहते हैं। तो इसको हमने पढ़ा था, इसको पढ़ा था ठोस में, तो देख रहे हैं इसके बीच की दूरी सबसे कम है। फिर इसको मैंने पढ़ा था द्रव में, देख रहे हैं कुछ ज़्यादा है। फिर इसको मैंने पढ़ा था गैस में, तो देख रहे हैं बहुत ज़्यादा है। तो अंतराणुक स्थान की बात करेंगे तो ठोस में सबसे कम होता है, द्रव में ठोस से अधिक परंतु गैस से कम होता है, लेकिन गैस में सबसे अधिक होता है। ठीक, वहीं अगर हम उदाहरण की बात करें तो उदाहरण में देखिए बर्फ, लकड़ी, पत्थर, कुल्हाड़ी आप लोग बहुत जानते होंगे, तो उदाहरण तो आप खुद भी बना सकते हैं। और द्रव में देखें तो दूध, दारू, जल, ब्रोमीन, पारा। और अगर हम गैस की बात करें तो वायु, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, जितनी भी गैसें हैं सारी गैस हैं।
तो ये चीज़ें थी। आगे हम चलते हैं, अगला जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा पदार्थों का वर्गीकरण। क्वेश्चन इस प्रकार से बनता है कि पदार्थ कितने प्रकार के होते हैं, या फिर क्वेश्चन बन जाए समांग पदार्थ किसे कहते हैं, या विषमांग पदार्थ किसे कहते हैं, या शुद्ध पदार्थ किसे कहते हैं, या तत्व से आप क्या समझते हैं, यौगिक से आप क्या समझते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैं बताऊँगा, ठीक। तो जब ये चीज़ें आपको पता रहेगी, जब ये पढ़ा दूंगा तो उसमें फिर मैं नीचे क्वेश्चन बताऊंगा कि अभी तक जो हमने पढ़ा उसमें क्या क्वेश्चन बने हैं, ठीक। तो ये सारी चीज़ें हम अपने अगले वीडियो में देखेंगे, ठीक। तो अगले वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि जो हमारे शुद्ध पदार्थ हैं, उसके बाद फिर शुद्ध पदार्थ के बाद फिर आगे चर्चा की जाएगी। शुद्ध पदार्थ में हमारे तत्व हैं, यौगिक हैं। और अगर आप हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद। इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, आप ही लोगों के लिए ये वीडियो बन रहा है। अगर आप लोग देखेंगे नहीं तो फिर हमारे बनाने का क्या मतलब रह जाएगा। तो नमस्कार, मिलते हैं अगले वीडियो में।